नमस्कार प्रिय साथियों, मेरा नाम है गंगाराम और आप देख रहे हैं ज्योतिष और समाधान। हमारे यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज की वीडियो में मेष राशि वाले जातकों का साल 2024 का संपूर्ण राशिफल 1 जनवरी से लेकर के दिसंबर लास्ट तक का सारा विवरण, ग्रह स्थितियों में बदलाव और उनके आपकी राशि पर किस प्रकार के प्रभाव रहेंगे, बीच-बीच में किस प्रकार के उपाय आपको इस साल करने चाहिए। लेकिन इससे पहले मैं विषय को आगे बढ़ाऊं, मैं आपको बता दूं, ज्योतिष के द्वारा अपनी समस्त प्रकार की समस्याओं के समाधान के लिए बहुत अच्छी श्रेणी के राशि रत्न खरीदने के लिए आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मेरा फ़ोन नंबर, मेरा व्हाट्सएप नंबर आपके सामने स्क्रीन पर है। तो चलिए विषय में आगे बढ़ते हैं। साथियों, साल 2024 की शुरुआत दो तीन दृष्टिकोण से बहुत बेहतर रहने वाली है। पहला तो शनिदेव आपके 11वें स्थान में स्वराशि अपनी मूल त्रिकोण राशि कुंभ में रहेंगे, तो इनकम आपकी लगातार बनी रहेगी। व्यापारियों के लिए यह बहुत अच्छा एक ग्रह स्थिति रहेगी। ग्यारहवें शनि हमेशा धन प्राप्ति के योग बनाते हैं। शत्रु शांत रहेंगे, षड्यंत्र उनके आपके खिलाफ सफल बिल्कुल भी नहीं होंगे। <clears throat> इसके साथ साथ साल की शुरुआत में मंगल आपके भाग्य स्थान में है, तो बहुत शानदार तरीके से पहले दो तीन महीनों में आपका कैरियर ऊपर की ओर जाएगा और आपके लगभग सभी काम बनेंगे। मैं इस राशिफल में आगे बढ़ूं इससे पहले एक नज़र शुरुआती ग्रह स्थिति पर। साथियों, शुरुआत में आपके प्रथम भाव में देवगुरु बृहस्पति, आपकी साधना उपासना ऊंचाइयों में जाएगी, मंत्र जाप से आपको फायदा मिलेगा और किसी दिव्य महापुरुष, किसी ऐसे व्यक्ति की सहायता से जो मंत्र जाप आदि करता हो, जिसके पास सिद्धियां और शक्तियां हैं, आपको आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। लेकिन यह योग 1 मई तक ही रहेगा। पांचवें स्थान में चंद्रमा, छठे स्थान में केतु, अष्टम भाव में बुध और शुक्र, नवम में मंगल और सूर्य की स्थिति, ग्यारहवें शनि और बारहवें स्थान में राहु चलायमान रहेंगे। तो चलिए अब शुरुआत करते हैं आपके राशिफल की।
लगन में जो आपके बृहस्पति हैं, पहले स्थान में बृहस्पति, इनकी दृष्टि आपके पांचवें और नौवें स्थान पर रहने वाली है। तो देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि नवम पंचम स्थान में होने से आपके जो डिसीजन है साल की शुरुआत में एक मई से पहले पहले एकदम शानदार रहेंगे, धन प्राप्ति का योग बनेगा और संतान की तरफ से, प्रेमिका और पत्नी की तरफ से अच्छे मोमेंट आपको देखने को मिलेंगे। कुल मिलाकर इन सब का व्यवहार संतुष्टिजनक आपके प्रति रहने वाला है एक मई तक। एक मई के बाद में देवगुरु बृहस्पति राशि परिवर्तन करके वृषभ राशि में आपके दूसरे स्थान में आ जाएंगे। बहुत ज़्यादा खर्चों का हो जाना, व्यवस्थाएं एकदम से अस्त व्यस्त हो जाना, लगभग 15-20 मई तक इस प्रकार की चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। क्योंकि जब भी कोई ग्रह राशि परिवर्तन करता है तो उसके बहुत बड़े नकारात्मक या सकारात्मक प्रभाव हमारे जीवन में इमीडिएटली देखने को मिलते हैं। वे शनि आपके रहेंगे पूरा साल, तो इनकम तो बनी रहेगी, इनकम में आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। लेकिन इसके साथ साथ अगर आप भैरव जी की उपासना भी करेंगे तो यह आपके लिए बहुत बढ़िया रहने वाला है। व्यापार की गाड़ी पटरी पर लाने के लिए आपके संपूर्ण प्रयास पूरी तरह सफल हो जाएंगे। अब देवगुरु बृहस्पति जैसे ही राशि परिवर्तन करेंगे, एक मई के बाद वृषभ राशि में आएंगे, तो यहां पर कुछ हलचल पैदा होगी आपके जीवन में। आप कुछ ऐसे खर्च करोगे, ऐसा आपके हाथ से कुछ बड़ा काम हो जाएगा कि आपका हाथ यहां पर टाइट होगा। अब पैसे की कमी में मानसिक तनाव तो बनता है, यह चारों युगों का एक स्थायी सत्य है। कलयुग में नहीं, धन के अभाव में टेंशन बनती है, तो इससे आपको बचना होगा। वर्ष की शुरुआत में छठे स्थान में केतु की स्थिति जो लास्ट तक बनी रहेगी, आपके शत्रु <clears throat> आपको तकलीफ नहीं दे पाएंगे बिल्कुल भी। आपके खिलाफ जो शत्रु षड्यंत्र बनाएंगे वो कामयाब नहीं होंगे। बड़ी बीमारियां शरीर में नहीं आएगी। इस साल में कर्जा सोच समझ कर ले, लेकिन छठे केतु छोटी छोटी जो समस्याएं हैं शरीर में, कफ का बनना, पित्त का बनना, एक दो दिन के लिए बुखार आ जाना, छोटे छोटे समस्याओं को क्रिएट यहां पर करते रहेंगे। तो इस बात से भी आपको सावधान रहना है। वाहन सावधानी पूर्वक चलाएं और इस साल में किसी नए वाहन की खरीदारी आप करेंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। अब बात कर लेते हैं आपके स्वास्थ्य के विषय में। <clears throat> ऑल टू ऑल इस साल में आपका स्वास्थ्य बहुत बेहतर रहने वाला है, कोई बड़ी समस्या क्रिएट नहीं होगी। लेकिन जो लोग पहले से ही बीमार हैं, जिनका स्वास्थ्य पहले से ही खराब चला आ रहा है, उनको कहीं ना कहीं सावधानी बरतने की ज़रूरत है। अब यहाँ पर आते हैं व्यापार और धन संबंधित जो आपके मामले हैं उन पर चर्चा कर लेते हैं। कामकाज तो आपका इस साल बेहतर रहेगा, लगभग लगभग पूरा साल। कुछ तारीखें ऐसी हैं जिनमें आपको उठापटक दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा, षड्यंत्र और धोखेबाजी का सामना करना पड़ेगा, वह आपको बता देता हूं। साथियों, यहां पर 30 जून को शनिदेव वक्री हो जाएंगे और 15 नवंबर तक वक्री रहेंगे। तो शनि की इस वक्र अवस्था में 30 जून से लेकर 15 नवंबर तक आपके कर्मचारी, आपके आसपास काम करने वाले लोग, <coughs> आपके निकट का बहुत विश्वास पात्र, आपका बिजनेस पार्टनर यहां पर आपको धोखा दे सकता है। आपके खिलाफ कोई स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया किसी भी प्रकार से, उसको फिर फैला दिया, उसमें आपकी बदनामी हो सकती है। इस प्रकार के बहुत सारी चीजें आपको देखने को मिलेंगी। तो 30 जून से लेकर 15 नवंबर तक आप अपने आसपास के जो वर्कर हैं आपकी टीम में, आपके पास काम करने वाले आपके सहयोगी हैं, उन पर बहुत ज़्यादा भरोसा ना करें। प्रेम बनाए रखें सबसे, लेकिन अपनी पैनी नज़र भी बनाए रखें और बहुत बारीकी से उनको देखते रहें, क्योंकि यहाँ पर अवसर मिलते ही आपके खिलाफ षड्यंत्र होने का संपूर्ण योग है। ग्यारहवें स्थान में शनि वक्री होंगे, इसका आपके इनकम पर भी प्रभाव पड़ेगा, इसलिए आपके आसपास के लोगों की हर गतिविधि पर नजर रखना आप लिए बहुत जरूरी है। आपके लिए अति विश्वास में विश्वासघात होने के संपूर्ण योग हैं। विद्याध्ययन, कैरियर और पढ़ाई, जो लोग उच्च शिक्षा की तैयारी में हैं, अब वह मेरी बात को ध्यानपूर्वक समझो भाई। इस वर्ष देवगुरु बृहस्पति शुरुआत में आपकी राशि में चलायमान है। शिक्षा के मामले में कोई महत्वपूर्ण उपलब्धि आप प्राप्त करोगे। उच्च शिक्षा की तैयारी में है तो बहुत बढ़िया तरीके से आप आगे बढ़ोगे, उसमें कोई डिस्टर्ब वाला मामला नहीं है, क्योंकि आपकी बृहस्पति प्रथम भाव में बैठ करके पांचवें और नौवें घर को देखेंगे। पांचवा भाव भी रिप्रेजेंट करता है एजुकेशन को और नौवां भाव भी आंतरिक चेतना को रिप्रेजेंट करता है। तो शिक्षा से सफलता आपको प्राप्त होगी, उच्च शिक्षा प्राप्ति के योग है। साक्षात्कार, इंटरव्यू, नौकरी में भी आपको सफलता मिलेगी। लेकिन प्रयासों को और बेहतर बनाने के लिए आपको यहाँ क्या करना है, क्योंकि लगन में बृहस्पति है तो सबा शराबी, कबाबी, वैश्यवृत्ति वाले गलत प्रकृति के, नीच प्रकृति के जो लोग हैं उनसे दूरी बना करके रखना है, नहीं तो बृहस्पति के जो प्रभाव आपके जीवन में आपको मिलने वाले हैं उनमें आपको दिक्कत आ जाएगी।
अब बात कर लेते हैं आपकी लव लाइफ पर, आपके प्रेम प्रसंगों के बारे में। वर्ष की शुरुआत में चंद्रमा पांचवें घर में है। प्रेम प्रसंगों के मामले में आप बहुत ज्यादा इमोशनल इस साल में रहने वाले हैं और आपके इसी कमजोरी का फायदा उठाकर आपके जो प्रेमी हैं या प्रेमिका है या मित्र है, वह आपका अनुचित रूप से प्रयोग कर सकते हैं। इसका आपको पूरा ध्यान रखना है, बहुत ज़्यादा इमोशनल नहीं होना है। और अमर्यादित जो प्रेम संबंध है वह आपकी प्रतिष्ठा को और आपकी पारिवारिक शांति को पूरी तरह भंग करेंगे, लेकिन आपको इस पर, इसको जीवन में आगे नहीं बढ़ने देना है, कामयाब नहीं होने देना है। जहां तक शुभ कार्यों में खर्चे की बात है तो लंबी यात्रा में आप खर्च करेंगे और 30 जून के बाद में आपको कोई बड़ा खर्च देखने को मिल सकता है। 30 जून से 15 नवंबर तक तो मैं बता ही चुका, सावधानी आपको बरतनी है। क्योंकि राहु आपके 12वें स्थान में चलायमान है तो लंबी यात्राओं में सावधानी। मान लिया 2-4 लाख रुपए लेकर के आप व्यापार के लिए कहीं जा रहे हैं तो वहां पर लंबी यात्रा में आपके सिर में दर्द बन सकता है, इससे भी आपको सावधानी बरतनी है। कुल मिलाकर के आपका यह साल ऑल टू ऑल बेहतर जाने वाला है। एक तो आपको 1 मई के बाद में बहुत बड़े परिवर्तन ऑटोमेटिकली देखने को मिलेंगे और एक आपको 30 जून से 15 नवंबर तक अपने आसपास के लोग धोखा दें, इस पर थोड़ी नजर रखनी है। यह वार्षिक राशिफल है, इसलिए मैंने प्रमुख प्रमुख घटनाओं के बारे में चर्चा की और तारीखें आपको बताई। मासिक और दैनिक राशिफल लेकर के हम आते रहेंगे लगातार। कामना करता हूं यह राशिफल आपके लिए बेहतर रहेगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को करें सब्सक्राइब। नमस्कार।